दोस्तों आज के इस वीडियो में आप हाइपर कलीमिय के बारे में जानेंगे ये एक medical condition होती है जिसमें आपकी बॉडी में पुटाशियम का लेवल जरूरत से ज़्यादा बढ़ जाता है इस वीडियो में आप इस बीमारी के कारण, लक्षन, निदान और उपचार के बारे में जानेंगे पुटाशियम में एक जरूरी electrolyte है हमारी बॉडी को सही तरीके से काम करने के लिए इसकी जरूरत होती है पुटाशियम खास करके आपकी नसों, मासपेशियों और दिल के लिए जरूरी होता है लेकिन पुटाशियम की ज्यादा मात्रा हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा नुकसान दायक होती है आम तोर पर किड्नी आपके शरीर में से फालतू पुटाशियम को बाहर निकालती रहती है लेकिन बहुत सारे कारणों की वज़य से आपके खून में पुटाशियम का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ भी सकता है खून में पुटाशियम का नॉर्मल लेवल 3.6 से 5.2 मिली मोल्स पर लेटर ऑफ बलड के बीच में होना चाहिए अगर पुटाशियम का लेवल 5.5 मिली मोल्स पर लेटर ऑफ बलड से ज्यादा है तो इसे एक गंभीर हाई लेवल माना जाता है लेकिन अगर पुटाशियम का लेवल 6 मिली मोल्स पर लेटर ऑफ बलड से ज्यादा है तो ये जिन्दगी के लिए घातक हो सकता है अलग-अलग लैब्स में बताई गई वैल्यूस में थोड़ा फरक हो सकता है चाहिए आपका पुटाशियम का लेवल कम बढ़ा हुआ हो या ज्यादा बढ़ा हुआ हो आपको इसका इलाज तुरंत करवाना चाहिए ताकि इसके दोरा होने वाली कॉम्पलिकेशन से बचा जा सके इस बिमारी के बहुत से कारण हो सकते हैं किड्नी फेल होना पुटाशियम के लेवल बढ़ने के सबसे आम कारणों में से एक है जब किड्नी फेल हो जाती है और यह सही तरीके से काम नहीं करती तो यह फालतू पुटाशियम को शरीर से बाहर नहीं निकाल पाती इसके कारण शरीर में potassium का लेवल बढ़ जाता है कुछ और बिमारियों के कारण भी potassium का लेवल बढ़ सकता है जैसे कि dehydration, type 1 diabetes, Edison's disease और internal bleeding कुछ अदवाईयों की वज़े से भी potassium का लेवल बढ़ सकता है जैसे कि कीमोथेरपी की दवाईया और angiotension converting enzyme inhibitors यह दवाईयां hypertension के मरीजों को दी जाती है और angiotension receptor blockers यह दवाईयां high blood pressure, heart failure और chronic kidney disease के मरीजों को दी जाती है potassium का supplement ज्यादा लेने से भी potassium का लेवल बढ़ सकता है alcohol का सेवन ज्यादा करने से भी potassium का लेवल बढ़ सकता है किसी तरह का कोई trauma भी आपके potassium के लेवल को बढ़ा सकता है जैसे जलने या कुचलने से लगी चोटे है potassium का लेवल ज्यादा होने के लेक्षन इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपकी body में potassium का लेवल कितना अधिक है ये भी हो सकता है कि आपको कोई भी लेक्षन दिखाई ना दे लेकिन अगर आपका potassium का लेवल ज्यादा बढ़ा हुआ है तो आपको लेक्षन नजर आ सकते हैं इसके लेक्षन इस परकार के होते हैं जैसे थकावट या कमजोरी सुन होना या चीटियां लड़ने जैसे महसूस होना उल्टी या थवा मितली सांस लेने में कठिनाई छाती में दर्द पाल्पिटेशन्स या अनियमि दिल की धड़कन और कुछ गंभीर मामलों में पैरलाइसिस या हार्ट फेलियूर भी हो सकता है क्योंकि हाई पाटाशियम लेवल के परिणाम गंभीर हो सकते हैं इसलिए इस कंडिशन का तुरंट इलाज करवाना बहुत ही जरूरी हो जाता है अगर आपको बताएगए लक्षन अपने आप में नज़र आते हैं और या फिर टेस्ट के दोरह यह साबित हो चुका है कि आपका पाटाशियम लेवल बढ़ा हुआ है तो आपको तरंट इसका इलाज करवाना चाहिए अगर आपके पाटाशियम का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो आपको हॉस्पिटल में दाखिल होने के जरूरत भी पढ़ सकती है आपके खून की जांच करके या पिशाब की जांच करके पाटाशियम के लेवल का पता लगाया जा सकता है बढ़े हुए पाटाशियम के लेवल का इलाज करते समय डॉक्टर का मुख्य लक्ष ये होता है कि आपकी बॉडी जल्दी से जल्दी इस बढ़े हुए पाटाशियम से छुटकारा पाए और आपका हार्ड स्टेबिलाइज रहे अगर आपके पाटाशियम का लेवल किडिनी फेलूर की वरे से बढ़ा है तो इस केस में हिमोडाशिस इलाज का सबसे अच्छा विकल्प होता है हिमोडाशिस में एक मशीन के द्वारा खून में से वेस्ट पदार्थ को निकाला जाता है जिसमें फालतू पाटाशियम भी शामिल है आपका डॉक्टर बड़े हुए पाटाशियम का इलाज करने के लिए आपको कुछ दवाईयां भी दे सकता है जैसे कि कैल्शियम गलुकोनेट कैल्शियम गलुकोनेट आपके हार्ट की उपर पढ़ने वाले बड़े हुए पाटाशियम के बुरे असर को कम कर सकता है या अधिक की सिफारिश कर सकता है। जैसे कि loop diuretics, potassium sparing diuretics, theazide diuretics, वे इं diuretic में से एक या अधिक की सिफारिश कर सकता है। इन में से हर एक diuretic kidney के अलग हिस्से को target करता है। कुछ मामलों में आपको मुह से लेने के लिए resin नामक दबा भी दी जा सकती है resin potassium के साथ bind हो जाती है और potassium को toilet के साथ शरीर से बाहर निकाल देती है यदि आपका high potassium level गंभीर है तो आपको तुरंत ilaj कराना होगा लेकिन अगर आपका high potassium level इतना गंभीर नहीं है तो आप घर पर अपने potassium के level को कम करने की कोशिश कर सकते हैं अपने high potassium के इलाज के लिए अपने डॉक्टर के निर्दर्शों का पालन जरूर करें और इन विद्यों को अजमाने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें स्वाभाविक रूप से अपने potassium के levels को कम करने का सबसे असान तरीका है अपने भूर्यन में potassium की मातरा को कम करना इसका मतलब है ऐसी चीजों को कम खाना जिन में potassium की मातरा ज्यादा होती है जिन चीजों में potassium की मातरा ज्यादा होती है वे हैं केले, nuts, फलिया, दूध, आलू और अप्रिकोट यानि खुर्मानी आप अपने डॉक्टर से पूछ कर भी अपने लिए diet plan बनवा सकते हैं dehydration होने से भी potassium का level बढ़ सकता है इसलिए आपको ज्यादा पानी पीना चाहिए आपको ऐसे ready-made खाते पदार्थ नहीं खाने चाहिए जिनमें additives की मातरा ज्यादा हो जैसे के commercially baked goods और sports drinks क्योंकि high potassium के लक्षन शुरुवाती चरण में सामने नहीं आते इसलिए यदि आपको high potassium का रिस्क है तो आपको नीमेत रूप से अपना blood test करवाते रहना चाहिए सही diagnose के साथ high potassium का इलाज किया जा सकता है अगर आपको वीडियो में दी गई जानकर ये अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजे और मेरे चैनल को subscribe भी कर लीजे Thank you so much